नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं The News और मैं रानी गुप्ता आपके साथ। इस वक्त बड़ी खबर सामने आ रही है केरल धमाके से जुड़ी हुई। आपको बता दें कि आज सुबह केरल में एक बम ब्लास्ट हुआ, जिसके बाद से देश भर में हाई अलर्ट देखने को मिल रहा है। आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश, मुंबई, दिल्ली, पुणे समेत कई राज्यों की पुलिस जो है इस वक्त हाई अलर्ट के मोड में नजर आ रही है। इसी के साथ ही भीड़ वाली जगहों पर भी खास निगरानी की जा रही है। साथ ही खुफिया एजेंसियों को भी एक बार फिर से सतर्क कर दिया गया है। बता दें इसी के साथ ही गृह मंत्री Amit Shah जो है पूरे मामले की निगरानी कर रहे हैं। साथ ही उन्होंने आईबी और साथ ही खुफिया जो एजेंसी है उसके साथ एक वर्चुअली बैठक भी की है। बता दें कि धमाके के बाद से ही UP के कानपुर, मेरठ, वाराणसी और अलीगढ़ समेत प्रदेश भर में हाई अलर्ट कर दिया गया है। Special DG law and order Prashant Kumar ने सभी जिलों को सतर्क रहने का निर्देश दिया है। UP एटीएस को भी अलर्ट मोड में रख दिया गया है। बता दें कि अब एटीएस की टीम पिछले दिनों से मिले तमाम इनपुट पर नजर बनाए हुई है। इसके साथ ही Israel और फिलिस्तीन युद्ध से जुड़े किसी तरीके के होने वाले प्रोग्राम्स पर भी नजर रखी जा रही है, जिससे यह पता लगाया जा सके कि आखिर कहीं कुछ संदिग्ध घटना तो नहीं हो सकती। वहीं इजरायलियों के सभी जगह पर हाई लेवल सिक्योरिटी की गई है। साथ ही आपको बता दें कि जिस वक्त Kerala में ये ब्लास्ट हुआ उस वक्त Kerala के जो सीएम हैं वो प्रोटेस्ट कर रहे थे Israel के खिलाफ और कहीं ना कहीं Hamas को जो जवाबी कार्रवाई Israel कर रहा है इसी के खिलाफ ये प्रोटेस्ट किया जा रहा था केरल के सीएम के द्वारा। और आपको एक और बात बता दें कि केरल वही जगह है जहां पर अभी एक दिन पहले ही Hamas के एक आतंकी ने एक वर्चुअली रैली की थी। बता दें कि Hamas का आतंकी जो है वहां पर वर्चुअली जुड़ा हुआ था और वहां पर लोगों को संबोधित भी कर रहा था। इसके अगले ही दिन यह बड़ी घटना देखने को मिल रही है जिसमें कई लोग घायल हो चुके हैं। साथ ही इस धमाके के बाद से दिल्ली में भी हाई अलर्ट जारी किया गया है। दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल सेंट्रल एजेंसियों के संपर्क में है। दिल्ली में सभी चर्च की सुरक्षा बढ़ाने के लिए निर्देश दिए गए हैं। दिल्ली पुलिस मुख्यालय के सूत्रों से ये जानकारी सामने आई है। जानकारी के मुताबिक केरल में हुए धमाके के बाद दिल्ली पुलिस हाई अलर्ट पर है और भीड़ भाड़ वाली जगहों पर खास नजर रखी जा रही है। वहीं स्पेशल सेल लगातार खुफिया एजेंसियों के संपर्क में बने हुए हैं और किसी भी इनपुट को हल्के में नहीं लिया जा रहा है। बता दें कि भीड़ भाड़ वाली जगह पर सुरक्षा के खास इंतजाम किए गए हैं। साथ ही बात मुंबई की करें तो मुंबई में भी हाई अलर्ट जारी कर दिया गया है और यहां यहूदी धर्म स्थलों पर हाई लेवल सिक्योरिटी लगा दी गई है। दरअसल मुंबई और पुणे में यहूदी धर्म के लोगों के धर्म स्थल है। हालांकि मुंबई में हाई सिक्योरिटी पहले से ही है, लेकिन केरल धमाके के बाद पुलिस जो है एक बार फिर से एक्टिव नजर आ रही है और तमाम जगहों पर खास नजर बनाए हुए है। जानकारी के मुताबिक केरल के Kalamassery स्थित कन्वेंशन सेंटर में हुए धमाके के बाद दिल्ली पुलिस हाई अलर्ट पर है और भीड़ भाड़ वाली जगहों पर खास नजर बनाए हुए है। ये सिर्फ दिल्ली का ही हाल नहीं बल्कि तमाम देश भर के जो राज्य हैं वहां पर इस तरीके की हाई सिक्योरिटी देखने को मिल रही है। इस बीच BJP नेता अमित मालवीय का ट्वीट भी सामने आया और उन्होंने ये कहा कि केरल के मुख्यमंत्री Pinarayi Vijayan इस बात को लेकर के काफी ज्यादा चिंतित थे कि Israel एक आतंकवादी समूह Hamas के खिलाफ अपना बचाव कर रहा है, जबकि एक ईसाई आंदोलन कोची को निशाना बनाया गया। ये कोझिकोड में आईयूएमएल के एकजुटता कार्यक्रम जो कि पूर्व Hamas प्रमुख खालिद मशाल द्वारा संबोधन के बाद कैथोलिक चर्च द्वारा Hamas को सही ठहराने के प्रयासों की निंदा करने के बाद आया है। इस कार्यक्रम में शशि थरूर का भाषण खास रूप से बेहद विवादों से भरा हुआ और घटिया था। आपको बता दें, दरअसल केरल के एर्नाकुलम स्थित कन्वेंशन सेंटर में यह धमाका हुआ है। अभी तक एक व्यक्ति की मौत और 30 से ज्यादा घायल होने की खबर सामने आ रही है। सात लोगों की हालात काफी ज्यादा गंभीर बताई जा रही है। बता दें कि Kalamassery में ईसाई कन्वेंशन सेंटर में धमाका कैसे हुआ ये फिलहाल अभी तक स्पष्ट नहीं हो सका है। वहीं केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah ने सीएम Pinarayi Vijayan को फोन करके पूरे मामले का जायजा लिया है। बता दें कि नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी यानी कि एनआईए की एक टीम भी केरल रवाना कर दी गई है। ब्लास्ट की खबर के बाद केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah ने गृह मंत्रालय और सुरक्षा एजेंसियों के अफसरों के साथ एक हाई लेवल मीटिंग भी की है। Amit Shah ने अफसरों से घटना की पूरी जानकारी ली। इसके अलावा ब्लास्ट की जांच के लिए एनआईए और आईबी की टीम को भेजने का निर्देश दिया गया। बता दें कि गृह मंत्री Amit Shah 28 अक्टूबर से तीन दिनों के दौरे पर मध्य प्रदेश में हैं। वे मीटिंग में वर्चुअली जुड़े थे और यहीं से तमाम जांच एजेंसियों को निर्देश दिया है। आपको बता दें कि इस पूरे घटनाक्रम को लेकर के केरल के डीजीपी डॉक्टर शेख दरवेश का भी बयान सामने आया है। बता दें कि डीजीपी ने यह कहा है कि आज सुबह लगभग नौ बज के चालीस मिनट पर Jamra international convention and exhibition centre में विस्फोट हुआ, जिसमें एक व्यक्ति की मौत हो गई है और 36 लोगों का इलाज फिलहाल चल रहा है। कन्वेंशन सेंटर में हमने देखा कि एक क्षेत्रीय सम्मेलन हो रहा था। प्रारंभिक जांच से यह पता चला है कि एक आईईडी उपकरण है और हम इसकी जांच कर रहे हैं। हम पूरी जांच कर रहे हैं और पता लगाएंगे कि इसके पीछे कौन है और सख्त कार्रवाई की जाएगी।
देश की एकता और अखंडता पर खतरा है। देखिए, ये तो बाद में जाहिर होगा, पता चलेगा कि इसके पीछे को, किसकी साजिश है और कौन लोग इस, कौन लोग, किन लोगों का हाथ है और उसके पहले किसी नतीजे पर पहुंचना ये मुनासिब नहीं। देखिए, अभी तो नड्डा जी को और भारतीय जनता पार्टी को सारी बुराई बघेल जी में नज़र आएगी या छत्तीसगढ़ की सरकार में नज़र आएगी, क्योंकि चुनाव सामने है। अगर ऐसी कोई बात थी तो पाँच साल उनकी सरकार सरकार थी, उसके खिलाफ कोई इन्वेस्टिगेशन किया होता, उसके खिलाफ कोई कार्रवाई की होती तो बात समझ में आती। तो ये तमाम चीज़ें जो है भारतीय जनता पार्टी को अच्छी तरह पता है कि छत्तीसगढ़ में कोई दाल उनकी गलने वाली नहीं है। बिल्कुल सही कहा उन्होंने। और मैं जो India की जो विदेश नीति है Palestine को लेकर, वो कोई आज की नहीं है। 1948 से वो सिलसिला चला आ रहा है, वो जो पॉलिसी है। और ये बात सही है कि गाज़ा में जिस तरह से Israel के फ़ौज के द्वारा, उनकी सेना के द्वारा जिस तरह से निर्दोष और आम लोगों को, आम जनता को जिस तरह से उनकी हत्या हो रही है या उन पर हमले किए जा रहे हैं, वो दुर्भाग्यपूर्ण है और सारी दुनिया में उसका कंडमनेशन है।
बता दें कि सम्मेलन केंद्र में मौजूद एक अन्य व्यक्ति ने कहा कि घटना के समय हॉल के भीतर 2000 से अधिक लोग थे। पुलिस के मुताबिक सुबह करीब 9 बजे धमाके की सूचना वाला फोन आया और पुलिस की मदद मांगी गई। बता दें कि इस पूरे इलाके को घेर लिया गया है और सुरक्षा के मद्देनजर लोगों को यहां आने से भी रोका जा रहा है। एक के बाद एक धमाके से यहां लोगों के बीच डर का माहौल है। जिस तरीके से तस्वीरें सामने आ रही है, ये वाकई में दिल दहला देने वाली है। बता दें कि जिस समय केरल में यह धमाका हुआ उस वक्त राज्य के मुख्यमंत्री Pinarayi Vijayan दिल्ली में धरना दे रहे थे। ये धरना कम्युनिस्ट पार्टी ने गाजा पर Israel के हमले के विरोध में आयोजित किया है। धमाकों के बाद भी विजयन धरने पर ही मौजूद रहे। हालांकि उन्होंने यह जरूर कहा कि धमाके के बाद के हालात को लेकर उन्होंने राज्य के डीजीपी से बात की है। आपको बता दें कि केरल में पिछले कुछ दिनों से फिलिस्तीन के समर्थन में कुछ ऐसे संगठन हैं जो कि लगातार रैलियां कर रहे हैं। दो दिन पहले एर्नाकुलम में Hamas के समर्थन में भी एक रैली का आयोजन किया गया था। मलप्पुरम में शुक्रवार को फिलिस्तीन के सपोर्ट में एक और रैली हुई थी। इसमें Hamas नेता खालिद मशेल वर्चुअली जुड़ा हुआ था। बता दें कि Israel.